मेरा ये मानना है कि यहाँ पे अब से पहले आंदोलन हमने भी देखे हैं और हिस्ट्री भी पढ़ी हमने आंदोलनों की, और आप लोगों ने भी देखे होंगे। अब से पहले आंदोलन होते थे, मुद्दे के ऊपर होते थे, लेकिन अब मैं देख रही हूँ कि पहले जैसे कि किसान आंदोलन था, या पहले भी किसान आंदोलन हुए हैं, और अभी एक है किसान आंदोलन और एक है विपक्ष आंदोलन और Facebook आंदोलन। तो इन दोनों में हमें जो जो डिफरेंस है वो हमें समझने की ज़रूरत है। एक तो है खेत वाला किसान और एक एक है विपक्ष और Facebook वाला किसान। तो उनके बीच हमें चीज़ समझने की ज़रूरत है। जो असली किसान है, जो जो खेत जोतता है, जो काम करता है खेत के अंदर, मान लो हमारे घर में है कोई बहन भाई है या कुछ भी, अगर माँ बाप हमें कह देते हैं कि चल बेटे खेत में चल के हाथ बटा दे, तो वो कहेंगे टाइम नहीं है। और अगर आप ये कहेंगे कि चलो हमें कि आपको वहाँ पे उत्पाद मचाना है, तो आपको दस लोग तैयार मिल जाएंगे कि चलो वहाँ पे जाके ये करना। तो ये युवाओं को समझने की ज़रूरत है। ये दिशा से जो भर, मैं कहूँगी दिशाहीन जो युवा हैं, उनको एक रास्ता दिखाने की ज़रूरत है, उनको समझाने की ज़रूरत है और उनको समझने की ज़रूरत है कि ये जो हमारे समाज के अंदर जो लोग जो भ्रम फैला रहे हैं और जो युवाओं को जो भड़का रहे हैं, उनको न भड़काएं। एक अच्छे समाज का हमें हमेशा हमने देखा कि समाज का निर्माण अच्छे लोगों से बना है और उसको हमें जोड़ के रखना है उस समाज को, क्योंकि कल को आंदोलन भी ख़त्म होगा और हम सब लोग वहीं पे ही रहेंगे, आप भी वहीं रहेंगे और हम भी वहीं रहेंगे। लेकिन ऐसा ना हो कि इस आंदोलन के दौरान कि आप लोग एक दूसरे से नज़र मिलाना सीखें।
नमस्कार साथियों, मैं सविता आर्या, अध्यक्ष नारी तुनरानी उत्थान समिति पानीपत। आज आपने भी देखा होगा कि आज अपनी लाडली बहन जो पहलवान है वो लाइव उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में लाइव देख रही थी और उसमें वो कह रही थी कि ये किसान नहीं हैं और ये तो खाली विपक्ष और फेसबुकिया है। तो मैं उनको कहना चाहती हूँ कि आप भी सबसे ज़्यादा Facebook यूज़ करते हो, आप भी जब किसानों को उपद्रवी, आतंकवादी या उग्रवादी जो भी आप आंदोलनजीवी जो भी आप बोलते हो, आप भी Facebook के माध्यम से ही ये सब बोलती हो और आपका सबसे ज़्यादा जो विरोध होता है वो आपका ही होता है। और आप कह रही थी कि इस समाज ने जब मैं मेडल लेके आती आई थी तो इस समाज ने मुझे पलकों पे बिठाया था। तो आपको समझ लेना चाहिए कि जो समाज आने जब आप मेडल लेके आई थी, जो समाज आपको पलकों पे बिठा सकता है, जब आप उनके खिलाफ बोलती हो तो वो समाज आपको आपकी औकात भी बता सकता है और वो आपकी आपकी बताई भी है। जब आप किसी कार्यक्रम में जब आप अपने हलके में पहुंची और वहाँ पे जब किसानों ने आपका विरोध भी किया है और आज आपको इतना दुख हुआ कि आज आपने रोना पड़ गया कि आज मैं अपने घर नहीं जा सकती या मैं, मैं तो बहन जी आप आराम से अपना कार्य करती है, आप राजनीति में हो तो आप आराम से अपनी राजनीति करती है, आप किसानों को क्यों छेड़ रही हो, आप किसानों को क्यों उग्रवादी, आतंकवादी या उपद्रवी बोलते हो? तो आप किसानों को गाली नहीं देते, अगर आप किसानों को कुछ नहीं कहते तो आप हमारे समाज की बेटी थी, आपका समाज आपकी ऐसे इज्जत करता, ऐसे ही आपको पलकों पे बिठाता, क्योंकि आराम से आप अपने कार्यक्रम भी करके आ सकती थी। लेकिन आपको तो किसानों को गाली दे के या किसानों को उपद्रवी या आतंकवादी या कुछ भी बोल के आपने अपने सरकार की नज़रों में अच्छा बनना था या अपने सरकार को के नेताओं को राजी करना था, जिसके लिए आपने वो किया। लेकिन आपने ये नहीं देखा कि एक राजनीति के चक्कर में आपने क्या खोया है, आपने अपने समाज को खो दिया, आपने अपने जो आपका आपको पलकों पे बिठाता था जो समाज, आज वो समाज आपका विरोध करने पे मजबूर है और आज आप उसको लेके आज आप लाइव में रो रही हो। तो मैं आपको कहना चाहती हूँ कि मैं अब भी समय है लाडली बहन को, मैं आपकी बड़ी बहन होने के नाते आपको एक नसीहत दे रही हूँ कि अब भी आप राजनीति छोड़ के और अपने किसानों से माफ़ी मांग के, अपने समाज से माफ़ी मांग के और आइए आप भी समाज में, और या फिर आप अपनी जबान को चुप रखिए, आप चुप ही रहिए। आप किसी के बारे में अगर आप अच्छा नहीं बोल सकते तो आपको बुरा बोलने का भी कोई अधिकार नहीं है। और आप कह रही थी कि ये तो किसान नहीं हो सकते, किसान तो खेत में है और ये इनको युवाओं को बहकाया गया है। तो मैं आपको कहना चाहती हूँ कि आप, आप भी बहकाओ ना युवाओं को, और जो सत्ता पार्टी है वो भी बहकाई युवाओं को, उनकी बहकाई में क्यों नहीं है, विपक्ष की बहकाई में क्यों आते हो? लेकिन बहन जी मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब कोई आंदोलन होता है तो हमेशा ही विपक्ष उसका समर्थन करता है। जब कांग्रेस की सरकार थी, अगर कोई आंदोलन हुए तो बीजेपी भी उनका समर्थन करती थी जाके। तो ये तो हमेशा ही होता है कि जब कोई आंदोलन होते हैं तो हमेशा विपक्ष जो है वो उसका समर्थन करता है, ये तो आम लाजमी बात है। दूसरी बात आप कहती तो कहती हो कि भाई ये किसान नहीं हो सकते, पहले भी आंदोलन हुए हैं, पहले भी ये चीज़ हुई, हमें इतिहास में भी पढ़ा है आंदोलन, और हमने वैसे भी आंदोलन देखे। आपने कौन सा आंदोलन देखा, कौन कौन से आंदोलन की बात करते हो, आपने कौन सा इतिहास पढ़ लिया, आप कौन से इतिहास की बात करते हो? अगर आप इतिहास पढ़ते तो आपको एक बात मैं बताना चाहती हूँ कि हमारे ही समाज ने, जिस समाज में आप पैदा हुई हो, जिस समाज में मैं पैदा हुई हूँ, उसी समाज की चौबीस हजार महिलाओं ने ग्यारह सौ पचहत्तर की का जो एक आंदोलन हुआ था उसमें उन्होंने भाग लिया था। जब सर्व समाज की जो महिलाएं थी उसमें सब महिलाओं ने भागीदारी निभाई थी अपनी अपने समाज की। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर आपने कौन से समाज की बात करते हो, आपने कौन सा समाज ए, ए, उसकी बा, बा, बात करते हो कि आज मेरा समाज मेरा विरोध कर रहा है, तो कोई ना कोई कमी आपके अंदर रही होगी जब आपका समाज आपका विरोध कर रहा है। और जब आपसे आपसे लाइव एक तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हो, प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब आपसे पत्रकार बंधु जब सवाल पूछ रहे थे तो उन्होंने आपसे पूछा कि पेट्रोल और डीजल के दाम क्यों बढ़े, उसके ऊपर भी आप कोई बात बोलो, तो उस पर भी आपने कह दिया कि आप राजनीति ना करो। तो जब आपको पता ही नहीं कि इसका जवाब क्या देना है तो क्यों आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हो? सिर्फ ये रो के दिखाने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी क्या? आपकी सरकार में जब कोई बात होती है तो आप रो के दिखा देते हो। जब आप किसानों के लिए नहीं रोए, चार सौ से ज़्यादा किसान शहीद हो गए, आप उसके लिए रोते। आज आपने ऊपर बनती है तब आदमी रोता है। जब उन महिलाओं से पूछ के देखो जिन्होंने अपने भाइयों को खोया है, उन महिलाओं से पूछो जिन्होंने अपने पतियों को खोया है, उन महिलाओं से पूछो जिन्होंने अपने बेटों को खोया है। तो मैं कहना चाहती हूँ कि आप ऐसा, अगर आपकी सरकार में और भी महिलाएं हैं, वो चुप बैठी हैं, वो कुछ नहीं बोल रही, उनका कहाँ विरोध हो रहा है? विरोध उसका हो रहा है जो जो ए, किसी को गाली देता है या अपने ही समाज के खिलाफ जाता है, तो हमेशा ही उसका विरोध होता है। तो मैं छोटी बहन आपको नसीहत देना चाहती हूँ कि ये वो समाज है जो समाज हमारे को पलकों पे बिठा सकता है, तो वो समाज हमारे को हमारी औकात भी दिखा सकता है। आज अगर हमारी कोई इज्जत करता है तो वो हमारे काम पे करता, काम के उससे करता है, और कल को अगर हम कोई ऐसा काम करते हैं तो कल को हमारे को भी गालियाँ मिलेंगी। आपने खुद भी देख लिया होगा, जब आप Facebook पे कोई पोस्ट डालती हो, आपको अगर हज़ार कमेंट्स मिलते हैं, हज़ार में से नौ सौ निन्यानवे आपको गालियाँ मिलती हैं, तो इससे तो आपको पता समझ जाना चाहिए था। और उसके बाद फिर आप गलती पे गलती करते हो, और फिर आपने कॉन्फ्रेंस करके यही बात बोली कि ये किसान नहीं हो सकते, फिर आप वही बात कर रहे हो। अरे कम से कम बोली, फिर आप कहते हो कि अब ऐसी महामारी है, इसमें आप राजनीति ना करो। आप राजनीति तो आप लोग करते हो, आपने राजनीति करी, आप राजनीति ना करते तो आप चुप होके बैठो, आपको गालियाँ क्यों मिली? तब मिली ना जब आप उस सरकार का स, का साथ दे रहे हो, आप उसको बचाने की कोशिश कर रही हो, आप उनको खुश करने के लिए आप उल्टे सीधे बयान दे रही हो। तो बहन जी मैं आपको कहना चाहती हूँ, लाडली बहन, अब भी मौका है, आप समझ जाइए और अपने समाज से माफ़ी मांग लिए, अपने किसानों से माफ़ी मांगिए और चुप कुछ समय के लिए आप प्लीज़ शांत हो जाइए और चुप रहिए। एक बड़ी बहन होने के नाते और एक महिला होने के नाते मैं आपको खाली एक नसीहत दे रही हूँ कि उड़ता तीर कभी नहीं लेना चाहिए और आपको समझ जाना चाहिए। अब तो कम से कम आपको समझ ही जाना चाहिए और आप आप नहीं बोलो तो अच्छा है। और मैं फिर आपको कहती हूँ कि बेटियाँ सबकी सांझी होती हैं, मैं आपकी इज्जत भी करती हूँ एक महिला होने के नाते, लेकिन आप ऐसा काम न करें कि आपको लोग गाली दे, आपका लोग विरोध करें या आपको लाइव आके या आपको मीडिया के सामने आके रोना पड़े। आप ऐसा काम ही क्यों करते हो? तो बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।